हेलों वेलकम गाईज आपको बताने वाला हो फ्रेक्शन के बारे हैं इस वीडियो में पूरा बता हूं कि कहां से स्टाइड हो थी कहां समें एडिशन सब्रेक्शन मुल्टिपिकेशन यह बगारा जितनी भी मैतड होती में आपको इसमें समझाने वाला हूं तो चलिए हम इसको कहते हैं यह पर इसको भिन्ड कहते हैं लोगार बह्त हो लिए और आपका शुक्राइड आपका जिरू नहीं होना चाहिए तो इस तरह के नमर जैसे 19th 2, 3 upon 2, 1 by 3, इस तरह के नमर क्या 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 लाएंगे, आपके बिन क्या लाएंगे, या पर आपका फ्रैक्शन क्या लाएंगे, जैसे ये 2 लिखा है, ये भी आपका एक बिन सौन क्या है, कैसे हम किसी भी नमर के अपको बन लिख सकते हैं, तो ये आपका बन गा है numerator and denominator, तो ज इसका मतलब यह है, कि आपका 0 तो इसका होना 1 बन मालेगे, तो हमारा जहां पर numerator है, वो क्या है अपना, numerator अपना 1 है, तो इसका मतलब CDC बात ही है, कि 0 क्या नहीं है, जो को denominator अपना 0 नहीं होना चाहिए, तो denominator अपना 1 है, तो denominator जो जो जीरो ना होके कुछ भी हो, तो ये आप इसको mixed fraction, mixed fraction, कि यहां पर ये number और 7 वो उसके साथ में fraction भी है, इसको कहते है, mixed fraction, तो हम आए हम आखे बढ़ते, जैसे हम mixed fraction बनानों, जैसे कि 3 upon 2 लिखा, तो इसको मैं divide करूँगा, 2 ones are 2, तो ये जितनी बार किया हो, यहां लिख दो, कितना बचा, 1 बचा, 1 बचा, 1 अपनो इसको क्या बनाएंगे, mixed fraction बनाएंगे, जैसे कि लिखाए, 10 upon 9, तो हमें हमेशा ध्यान रखना है, कि हमारा जो denominator होना चाहिए, और जो हमारा numerator हो चोटा होना चाहिए, यह proper fraction कहलाता, अगर आपका denominator चोटा है, और numerator बड़ा है, मतला आपका अंश जो बड़ा है, और हर चोट इसको प्रॉपर नहीं है, तो इसको प्रॉपर बनाएंगे, कैसे डिवाइड करके, तो 9 1s आ 9, 9 2s 18 ज़्याद हो जाए, 9 1s 9, तो यह 1 upon 9, तो यह आपका mixed fraction होगा, और इसको प्रॉपर fraction भी कहेंगे, तो इसको बापस अगर mixed fraction को fraction बनाएंगे, एक rule होता है, यहां से इसक करते हैं, तो इन दोनों का multiply करते हैं, जी है, इसका और इसका, और इसमा plus कर देते हैं, तो 9 1s 9, 9 plus 1 upon 9, तो कितना हो जागा, 10 upon 9, तो जी बनी गये वापस आपका होई, तो यह जैसे यह रिखा है, 2 4 upon 9, तो इसको मैंको में से fraction हो, किसमा convert करना है, fraction में convert करना कैसे करोगा, इसको इन दोनों का multiply करो, इन दोनों का multiply, तो 9 2s 2 into 9, और इन दोनों का multiply गा, उसमें add करते हो, तो इसको प्लस 4 upon 9 तो 9 2s 18, उसको कितना हो जागा, 18 और 4, 22 upon 9, तो यह आपका fraction बन गया, तीख है, तो अब हम सीखते हैं, इनका addition, देखते हैं, क्या उसका addition में, तो देखे है कोशन लेते हैं, fraction का, तो यहाँ बाता हैं, जब आपका denominator है, हर की value वो equal हो आपस में, आपस में क्या हो, यहाँ भी 4 लेका, यहाँ भी 4 लेका, तो इसमें कुछ नहीं करना है, आपको जो इसको नीचे जो लिखा उसको एक बार जैसा लिखा, वैसा का बैसा लिख दीजे, और उपर वालों को भी जैसे लेके, वैसे के, वैसे ही लिख दीजे, ठीक है, तो नीचे तो denominator लेका, उसको बैसा का बैसा, उपर वालों भी जैसे लेके, विल्कुल बैसे के, वैसे, तो 1 प्लस तरीके तो लेका 4, और आपको 4 लेका दा, 4 से 4 कहें से, तांसर इस 1, इस तर दीजे, वैसे के, वैसे लेके हैं, तो 2 प्लस 4, 6, 6 प्लस 5, 11, 11 अगून 9, तो यह आपका एक तरीका हो गया, जिसमें आपका denominator रापस में क्या हो, इक्कॉल, अब हम वह वाले question solve करें, इसमें denominator रापस में equal, नहीं होते हैं, तो देखिए का, ये question लेका 3 अपन 4 प्लस 4 अप 4 3s है, डोले, दोनों का multiply हो गया, अब cross करना है, इसका इसमें करना है, और इसका इसमें करना है, 3 3s है, 9 और 4, 4 16, वाला दोनों का नीचे deloct रे वाला गोड़ा, और तडिया गोड़ा, वाला multiplication है, cross multiplication, तो 9 और 16 कितना हो जाएगा आपका, आपका हो जाएगा 25 अपन में 12, ठीक है, अब ये कुछ cancel हो रहा होता है, तो इसको हम cancel कर दें, तरवा इसको ऐसे ही शोड़ दें, कोई जिकत नहीं है, तो यह अपना different वाला हो गया, मैं और भी example ले लेता हूं, जैसे ही है, 2 upon 3 plus 1 upon 4, तो यहां पर भी दोनों का denominator आपस में क्या अलग है, तो इसको करना है, 4 3s are 12, 4 2s are 8, 3 1s are 3, तो 11 upon 12, ठीक है, और भी ले ले लेता है, 1 upon 6 plus 2 upon 5, तो इसको क्या सबर करें, 6 5s are 13, 5 1s are 5, और 6 2s are 12, तो कितना हो जाएगा, 17 upon 13, तो इस तरीके से आपका इस दूसरा time भी खत्म होगे, लेकर अगर suppose करो कि 3 है, और उसमें तीनों का जो denominator है, वो को बताता हूं, हाँ तो आप एक कुशन आप देख सकते हैं, तो 1 upon 4 plus 1 upon 3 plus 2 upon 5 लेका, तीनों डिनों मिटर आपस में क्या, अलालालालाले, अब इसको solve करने का तरीका होता है, आपका LC, क्या होता है, LC, तो आपको LC हम लेके, यहापर आपको ऐसे solve कर लीजी, आप दो तो करक 3 upon 3, और 4 upon 4, plus 2 upon 5 लेका, 3 plus 4 लेका, 7 upon 12, plus 2 upon 5, अब देख यह भी फिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट है, इसको ही solve ऐसे ही करें, 12 upon 5 लेका 16, और यह आपका 75 लेका 30 लेका 24, तो कितना हो जाएगा, 5 upon 9, तो 59 upon 60 हो जाएगा, ठीक है, तो यह आपका कैसे करना जब आप 2-2 को करके solve कर लेना है, लेकान आप एखटा तीनों को एकसा solve करना चाहते क्या करेंगी, तो क्या करेंगी, तो मैं आपको अब ही बताता हूँ, तो इस मबद क्या लेका लेका, आपको आता ही, कैसे करके, सब को लेक देंगे, 4, 3, 5, पहले हम 2 से डिवाइट कर देते हैं, 2, 2s are 4 तो जो डिवाइट ही रो उसको वैसा कब ऐसा, फिर 2, 1, 0, 3, 5 वैसा ही, आप 3 से देंगे, 3, 1, 0, 3, 5 वैसा ही, फिर 5 से देंगे, यह यह एक खंटा, तो इसको अपसी मुल्टी, 2, 2s are 4, 4, 3, 0, 2, 60, तो LCM कितना है आपका? LCM है, आपका 60 आया LCM है, कितना है LCM? 60, तो इस 2, 4, 5 से 20, कितना हो जा गई? 15, ठीक है? अब यहां पर इसको फिर क्या करते है, इसको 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 डिवाइट करके, जो ऊपर निमरेटर लिखा रहे था, अंश लिखा रहे है, तो इक का 15 में गोड़ा करें, कितना हैगा? 15 ही आएगा, अब इसको 3 से 60 को डिवाइट कितना है? 20, इस 20 का मुल्टिप्लाइ 1 में करो, तो क्या होगा? 20 होगा, अब 5 से रिवाइट करूँ है, मैं 60 हो, 5 बंसा 5, बच्चा में 5 तो कितना होगा? 12, तो इस 12 का मुल्टिप्लाइ 2 में करेंगा, कितना हो जाएगा आपका? 24, ठीक है? अब इसको एड कर देता हो, तो आपको 59 आपन 60, तो देखिए उससे भी इसका आणसर 59 आपन 60 है, और इससे भी इसका आणसर 59 आपन 60 है, तो दोनों ही मेटड में से आपको जो करना है, आप कर सकते हैं, तब हमने प्लस करना सीख लिया, वैसे ही माइनस भी ऐसे ही होता है, उसमें कोई फार्क नहीं पढ़ जैसे कि देखिए न, 1 upon 4, multiply 2 upon 3, एक आणसर 59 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 कोई आणसर 59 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 आणस आप यहां पर इसे जब क्रॉस में भी आप इनको मैं करता हूं आपको बतातू है आपने सापने मुल्टिप्ला होता है वीचे दिवाइट होता है और अप एसे धिवाइट आसे कोई फार्क नहीं पड़ता है तो यह आप जिस तो जाएगा ठीक है अगर जैसे आप यह लिए रहे है तो अपोन 6 इंटु 3 अपोन 2 इंटु 2 अपोन 5 यह कोश्चन है इसमें आगर आप पहले इतना साथ लेकर आपको रूल को ही है उपर उपर का मुल्टिप्ला कर दो नीचे नीचे का कर दो लेकर आपको चीज कैंसल हो रहे तो इसको कैंसल कर दो अच्छा है आप ज्यान से देखेंगे यह टू से टू कैंसल यह आपका 3 1 सा 3 3 2 सा 6 और यह 2 से टू भी चैंसल तो देखेंगे ऊपर बार आपको सभी नंबर कैंसल होगा क्या बचेगा बन बच्छा और यहां पर यह फिसके बच्छा फाए तो बन आप पुरा सीधा सीधा मुल्टिप्ल जैसे हैं 5 डि से लेवाइड प्रफृष्चald करना तो बहुत सिंपल रून होता है आपको कोकुछ नही पंद inmूटिप्ल्क है और इसको अफ निंगे करती है और शैइको पलत दो रेए रीगोड कर दो नानान अइन अपॉन ठीघरी हम अपने ही मुंटिप्लाय करना, मैं आता ही है, तो मैं कहा रहे हैं, सामने सामने मुंटिप्लाय, लेकिना कोई चीज कैंसल हो, उसको पहले कैंसल कर दो, तो 3 1s are 3, 3 3s are 9, तो 4 3s are 12, तो 5 1s are 5, तो यह आपका answer है, 12 upon 5, तो यह तो विल्कुल सिंबल था, जैसे आप डिवाइड, कितना भी डिवाइड आपो करना हो, जैसे मैं 3 डिवाइड ले था, जैसे 4 upon 5 divided by, 1 upon 7 divided by, 3 upon 5, अब इसको मुझे डिवाइड करना, तो कैसे करेंगे, बहुत सिंबल है, 4 upon 5 ऐसे रहेगा, multiply कर दीजी, इसको पलट देंगे, तो 7 upon 1, तो इसको भी हम पलट देंगे, multiply लगा क्या हो जाएगे, आपका 5 upon 3, simple था, बस आप solve कर देंगे, इसको 5 से 5, cancel, तो यह कितना हो जाएगा, आपका 4, 7, 4 जा कितना हो जाएगा, 28 upon 3 बन जा 3, तो यह आपका क्या में हम और यू, mix-ups चीज़ें पढ़ेंगे, तो guys, वीडियो को आखरी तक देखने लिए आपका बहुत बहुत ज़र्वाद, तागर आपको यह पसंद है तो like करें, comment करें, और यहां share भी जरूर करें लोगों के साथ, ताकि जादा जादा लोगों को यह basics to measure, वो लोगों क समझ मैं, thanks for watching